अंदर मेरा दोस्त है, तीनों को जो है एक एक अंडा लिए टर्की का और बत्तख का भी बहुत पच्चीस अंडा लिए। हेलो एंड welcome guys, कैसे आप लोग? गाइज आप सभी को जो है दिल की गहराई से नमस्कार। गाइज अभी हम जो है बात करने वाले हैं एक फार्म हाउस की, जो कि बत्तख, मुर्गी और न जाने Machhali Palan से जो है लाखों का जो है सालाना जो है कमाते हैं। उन्हीं के पास जो है आप लोगों को ले चलूँगा। बहुत ही हमको बेस्ट लगा आइडिया। और चलते हैं वहाँ पे और पूरी जानकारी जो है आप लोगों को दूंगा, कैसे वो मुर्गी फार्म, बत्तख फार्म और मछली फार्म, बकरी फार्म जो है एक ही साथ जो है किया हुआ है और वो लाखों का सालाना जो है कमाते हैं। तो चलिए गाइज वीडियो में बने रहे, बस कुछ ही दूरी के जो है दूरी पे है। तो चलते हैं गाइज और पूरा जानकारी जो है आप लोगों को दूंगा। जैसे गाइज बेरोजगार लोग जो है, जैसे हमारे जैसे आपके जैसे जो है बेरोजगारी की संख्या जो है कम कम तो है नहीं। तो गाइज आप लोगों को बहुत ही आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा जो है यह ब्लॉग बनेगा आज का। तो चलते हैं गाइज, कुछ हमें भी जानकारी हो जाएगी और आप लोगों को भी जानकारियाँ हो जाएगी। तो चलते हैं गाड़ी की तरफ। गाड़ी वहाँ पे लगा हुआ है और कुछ ही दूरी पर है जो है गाइज उसका जो है फॉर्म है। अब फॉर्म पे चलते हैं, उनसे बात करते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को वहाँ का वातावरण कि कैसे क्या होता है, नहीं होता है, क्या प्रोसेस है, क्या करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा। उद्यमी योजना, उद्यमी योजना से जो है वो लोन लेकर जो है यह फार्म स्टार्ट किया हुआ है। वीडियो बने रहा। हम लोग जो है पहुंच चुके हैं और यहीं पे नजदीक में जो है फार्म है, बस यहाँ से नजर आता होगा ही आप लोगों को। और चलते हैं उनका जो है यह गाय ब्लॉग जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही अच्छा आप लोगों को लगेगा। इसमें जो है गाइस कमाने का, उद्योग स्टार्ट करने का यही जो है उद्योग है। देख सकते हैं गाइस सामने सारा जानकारी जो है आप लोगों को मिलता रहेगा, मिलेगा। और हम भी चाहते हैं कि यह उद्योग स्टार्ट करें और कैसे जो है योजना से लाभ ले सके उद्यमी योजना से। तो देख सकते हैं गाइस वन क्षेत्र में है, वन ही वन है, छड़की पे है, बीच में जो है नदी है इस यहाँ पे।
और नदी के इस पार जो है यह उद्योग स्टार्ट हुआ है। मतलब जो गाइस है यह लाखों का सालाना कमाता है। तो गाइस फाइनली जो है हम लोग पहुंच चुके हैं फार्म हाउस पे। देख सकते हैं यही फार्म हाउस है और यहीं से जो है लाखों का लाखों का सालाना जो है इनकम कमाता है यह फार्म हाउस वाला। जैसे जो है गाइस पहले ही बता चुका हूँ कि Batakh Palan, बकरी पालन, मतलब Machhali Palan सब जो है यहीं पे करते हैं, चलते हैं और आप लोगों को उनसे जो है मिलवाते हैं। और किस योजना के तहत यह कार्य संभव हुआ है वो सारा जानकारी जो है आप लोगों को यह फार्म हाउस के जो मालिक है उनसे, ये देखिए, यही ये देख सकते हैं गाइस, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत जो है इनको जो है एक लाख छियानवे हजार छह सौ इकतीस रुपये का अनुदान राशि मिला हुआ है कार्य करने के लिए, व्यवसाय करने के लिए। और चलते हैं, आइए संजीत जी अंदर और पूरा जो है दिखाते हैं इनको। और मालिक अभी फिलहाल कहाँ है नहीं उनको ढूंढेंगे। फिलहाल आप लोगों को यहाँ का जो है विजिट करवाता हूँ। देख सकते हैं गाइस, यह बकरी जो है, बकरी सब जो है बकरी पालन भी होता है।
यही जो है गाइस टर्की है, टर्की पक्षी देख सकते हैं। कल जो है इनको जो है गोद में लिए थे, देख सकते हैं चारों तरफ से दिखाइए। कल जो है इनको देखकर जो है भागे हुए थे हम गाइस, बहुत डर लग रहा था कि काट उट ले, ले काटता उठता नहीं है। यह विदेशी पक्षी है, इसी का जो है अंडा जो है साठ रुपये अंडा मिलता है। यहाँ तो पचास रुपये आपको मिल जाएगा। कल जो है प्रचार के लिए जो है हम लोगों के लिए भी दिया था, जो है कि पच्चीस रुपये दे दिया था, हालांकि वो प्रचार के लिए। देख चलते हैं गाइस, चलिए चलते हैं और मालिक की तरफ। मालिक जो है कहाँ है नहीं है पता नहीं चल रहा है यार।
हम लोगों को यहाँ पर आकर तो सोचा एक ब्लॉग बना लूँ और आप लोगों को भी जानकारी जो है, बहुत लोग जो है चाहते हैं कि यह योजना से लाभ लेकर, बिहार सरकार का योजना है गाइस, और कारोबार जो है स्टार्ट करें। रख दीजिए। तो गाइस जैसा कि आप लोगों को बताया हूँ पहले भी और अभी भी बता रहा हूँ, देख सकते हैं यही जो है इन्हीं का जो है यह प्रॉपर्टी है, यही मालिक है। मछली मछली पालन भी करते हैं,
जी हम Machhali Palan और Batakh Palan भी करते हैं और गौड पालन, बकरी भी पालन करते हैं।
बकरी हाँ दिखा दिए आप नहीं थे।
देख रहे हैं मेरे पास पैंतीस बकरी है। हम्म उस उसमें उसमें हम बकरी हमारे पास है, वेस्ट बंगाल भी है, उसके बाद में सिरोही भी है और बरबरी भी है।
बकरी बकरी पालन भी होता है और बरबरी माने बकरी का प्रजाति है ना।
जी प्रजाति है वेस्ट बंगाल, और उसके बाद में अपना देहाती जो कहता है सो, और उसके बाद में जो सिरोही, वह देखिए सिरोही लेके आओ रहे
चल चलते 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 बात करते हैं आ, आगे
जैसे, हाँ चलिए, जैसे ये सिरोही हुआ, तो सिरोही जो होता है उसका ये कम से कम पचासी किलो अस्सी किलो जैसे, या देखिए ये मेरा सिरोही अभी अभी गाभिन है। ये मेरा ये अभी ये, ये तीसरा महीना इसका चल रहा है। ये हाँ ये इसका मेरा तीसरा महीना चल रहा है, ये गाभिन है।
हाँ
इससे पहले इसका एक बच्चा है, कहीं होगा अंदर लेके आता।
हाँ हाँ, तो ऐसा खांसी हम लोग देखे थे अभी तक।
तो ये है। उसके बाद में मेरे पास बरबरी भी है, बरबरी के लेके आता। तो सब अभी चरने गया, सब चारों दिशन कैंपस में है।
हाँ हाँ, देख वहाँ सब सब देख रहे हैं।
हाँ, मैं हम मैं नौ बकरी से स्टार्ट किया था।
नौ बकरी से
हाँ, मैं ये धंधा को मेरे पास नौ बकरी था, अभी मेरे पास पैंतीस बकरी है।
आप कितने दिन से कर रहे हैं?
ये मैं लग, कर, लगभग एक साल से कर रहा हूँ।
एक साल से ना। अब बत्तख बत्तख कितने हैं अभी?
बत्तख अभी तो हम नया नया बच्चा लिए हैं, तो नया नया बच्चा लिए हैं तो अभी तो स्टार्ट है, या है वह है, तो अभी तो मेरे पास डेढ़ सौ बत्तख है।
हाँ बहुत है।
तो अभी तो स्टार्टिंग है किया अंडा का, तो अंडा दे रहा है।
और टर्की, टर्की है ना,
हाँ, ये टर्की है,
इसका अंडा मतलब प्राइस प्राइस दाम कितना है एक अंडा का?
टर्की का एक अंडा लेके आता है। ए, एक अंडा का पचपन रुपया दाम है अभी मार्केटिंग में। प्रलाइसिस कंपनी आप यूट्यूब पर देखिए, पचपन से साठ रुपया इसका अंडा का दाम है।
प्राइस है, यूट्यूब पे दिखाता है।
हाँ जी, हर जगह इसका पचपन से साठ रुपया अंडा का इसका दाम।
हम सर्च हम सर्च किए और खाने में भी बहुत मजा आता है, बहुत जितना तारीफ किया जाए उतना कम है इसका।
हाँ
हम कल ले गए थे, तीन दोस्त के साथ आए हुए थे, जैसे कि बताया आप लोगों को, टर्की है ये, बहुत अच्छा लगा। एक बार डर कर हम भाग गए इसको देखकर।
ना, ऐसा बात नहीं, इसको जितना प्यार कीजिएगा उतना प्यार भी।
और मतलब ये ये योजना के तहत कुछ किए कि क्या,
जी नहीं, अभी तो हमको योजना मुखिया जी भी बोल रहे हैं सब आपको मिलेगा, लेकिन अब प्रॉपर अभी हम अपने पैसा से अपने ये धंधा कर रहे हैं। हमको कोई सरकार से एक रुपया का लाभ है, कोई पाँच पैसा नहीं मिला
कितना मतलब कितना लागत लगा आपको?
अभी तक। मान के चलिए अब घर बनाए सब धीरे धीरे बनाए आ?
वोल्टेज आवाज आवाज वोल्टेज आवाज वोल्टेज।
हाँ ठीक है,
हाँ, तो धीरे धीरे बनाए, मोटा मोटी हमको लगभग अढ़ाई तीन पूंजी लेके सब लेके हमको तीन चार लाख चार लाख रुपया से कम ना खर्चा है।
इसको भी दिखाइए तब तक
बस हाँ, घर बनाने में लगा है, पूंजी में तो मान के चलिए एक लाख बहुत हो गया।
तीन चार लाख ना।
पूंजी में मैंने बकरी खरीदा तो पचास साठ हजार के बकरी खरीदा, उसके बाद में बत्तख लिया, तो ये सब लिया, तो इसमें एक लाख का पूंजी है, घरे है तीन लाख चार लाख।
अंदर अंदर चलिए अंदर।
चलिए ठीक है। आ, आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम दिलीप महतो है जी।
दिलीप महतो। दिलीप महतो जी है और इनका मतलब पूरा एड्रेस आप लोग भी
आवापुर शांति वन है इसका।
आवापुर शांति वन और
हाँ, ये आवापुर शांति वन पूरा गांव दुनिया जानता है, शांति वन छपरा घाट यही है।
अच्छा बाजपट्टी प्रखंड में पड़ता है कि पुपरी प्रखंड।
जी ना, पुपरी प्रखंड में जी।
ओहो ऊपरी पकाने पड़ता है गाइज। तो आप लोगों को भी कभी अंडे उंडे का जैसे जरूरत पड़ जाए लोकल एरिया में तो आप आकर ले सकते हैं
जी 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 हाँ, हम आपको टर्की का अंडा, बत्तख का अंडा ये सब उपलब्ध करा, सब मेरे पास उपलब्ध रहता है, ये देते हैं।
और बहुत ही सस्ते दाम में।
हम भी बढ़ा दिए।
अंदर
चलिए ठीक,
चलिए अंदर आइए, देखिए। जाओ बेटा जाओ,
अंदर दिखा दीजिए, देख सकते हैं गाइस टर्की,
देखिए ये फॉर्म हुआ, ये
ये फॉर्म हुआ, देख सकते हैं गाइस।
ये चौकी, ये सब बकरी के लिए है। ये सब बकरी आएगा बाहर, अभी चरने गया है तो वो आएगा तो सब अपना एडजस्ट यहाँ करेगा।
हाँ
ये सब उसी के लिए है। कुछ उसका बच्चा सब बैठे हुआ है।
ये ये दिखा दीजिए।
ये खाना खाने के लिए इसमें खाना डालते हैं, इसमें घास डाल के खाना खिलाते हैं।
अगर हम लोग चाहें Bakari Palan करने का तो मतलब कैसे करना?
जी कर सकते हैं। इसमें इसका ट्रेनिंग आपको लेना होगा, क्योंकि बकरी पालन बंद करो रे।
बाल बांका नहीं कर सकते। वो कहाँ रहता है? वो अपनी माँ के साथ मुंबई में रहता है। बरसों बाद बाप से मिलने आया है।
Bakari Palan देखिए, Bakari Palan में मेन है कि आप बकरी से पहले प्यार बनाना पड़ेगा। जैसे आप आदमी से, एक आदमी से प्यार बनाना पड़ता है, उस तरह से अपने बकरी अपने जानवर से प्यार एक दूसरे से हिल मिल करना पड़ेगा, दोस्ती बनाना पड़ेगा, तब ये भी आपको साथ रहेगा।
हाँ हाँ हाँ,
जैसे ऐसे एक नया आदमी हम है तो सब थोड़ी आपके साथ ऐसे है, इसलिए इसको इसको भी वही मोहब्बत वही प्यार देना देना पड़ेगा, तो सब कुछ आप इससे आपको प्राप्त होगा।
ना ना सही, हाँ
और हम नौ बकरी से स्टार्ट किए थे, आज मेरे पास लगभग पैंतीस बकरी और बेचबो किए हैं कुछ खांसी सब। तो ऊपर वाला के दया से अभी हमारा मान के चलिए आसिन तक बीस बकरिया बच्चा देने वाला।
हाँ। कितना मतलब इनकम हो जाता है आपको?
अभी इनकम अब, अभी इनकम अभी मैं नया धंधा स्टार्ट किया।
आइए आइए
तो चलिए,
इनकम इनकम मानिए साल में हम चालीस से पैंतालीस हजार का बेचा हूँ। उसके बाद में सोलह बच्चा है मेरे पास,
ओ चलिए अभी स्टार्ट,
और उसके बाद में अभी उसके बाद में तुरंत अब मेरा बीस चालीस बीस पच्चीस बच्चा और आने वाला है।
चलिए ठीक है। तो गाइज देख सकते हैं ये बत्तख फॉर्म है और उधर जो बकरियां रहती है ये बत्तख फॉर्म है, बत्तख यहाँ रहती है।
ये मेरा बत्तख फार्म हुआ। हाँ हाँ, यहाँ बत्तख फार्म है, बत्तख के लिए पोखरी है, इसी में सारा बत्तख है। अभी
बत्तख दिखा दीजिए।
दिखाइए बत्तख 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 दिखा दीजिए।
ये सब ये सब बत्तख देखिए, बत्तख है।
बहुत बत्तख है, लेकिन कितना बत्तख है?
आइए, सामने आइए, सामने आइए, सामने
अभी लगभग डेढ़ सौ मेरे पास बत्तख है।
डेढ़ सौ बत्तख है कम
यहाँ बात कीजिए आप।
चूजा डाले थे, चौवन रुपये लिए थे, हाँ डाले थे।
चौवन रुपये चूजा।
तो यही है, इसमें कुछ मर्दाना सब बेचे हैं और जो मादा है उसको रख रहे हैं, और और
हम्म
रोशन ताको इधर हाथ उधर ही सारा
बेच रहे हैं।
देख सकते हैं गाइस बत्तख सब है। और इसमें Machhali Palan नहीं करते?
मुंडी इधर घुमाओ,
मछली है इसमें, एक एक किलो की मछली है, एक किलो सवा किलो का मछली है
मुंडी घुमा नहीं इधर।
हाँ,
इसमें।
हाँ।
Machhali Palan भी होता है गाइस, और समझ सकते हैं आप।
इसमें ये बत्तख एक से सवा किलो की मछली इसमें अभी प्रेजेंट है।
तो अभी स्टार्ट
अभी इसमें हमारा नौ भी तो पचास हजार का मछली है।
अभी स्टार्ट है, इसलिए थोड़ा इनकम थोड़ा कम है, लेकिन जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, समय बीतता जाएगा, वैसे वैसे इनकम
हाँ, नया स्टार्ट तेईस में मैंने तेईस में स्टार्ट किया धंधा।
दो हज़ार तेईस में की।
हाँ, तेईस में तेईस में चौथा महीना में स्टार्ट किए हुए।
हाँ तो ये तो चलिए गाइस, तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा आपको लोगों को। इसमें जो है बहुत ही सारा जानकारियाँ जो है फार्म हाउस के जो है मालिक द्वारा आप लोगों को मिला है, जैसा कि देख सकते हैं। अभी स्टार्टिंग में जो है गाइस सिर्फ बकरी पालन से जो है चालीस पचास हज़ार का जो है सालाना, मतलब चार पांच बकरी जो बेच दीजिएगा तो इससे भी चालीस पचास हज़ार नॉर्मल बात है। और ज़्यादा जो है थोड़ा समय देने के बाद जो है चार लाख पाँच लाख का सालाना इनकम हो जाता है। Machhali Palan हो, सिर्फ बकरी पालन से जो है चार पाँच लाख का सालाना इनकम होना ही होना है, तय है, फिक्स है। तो गाइज धन्यवाद यह वीडियो देखने के लिए, बहुत ही बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। और गाइज चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को दबाकर ऑल कर दीजिएगा, ताकि मेरा जो भी वीडियो आए तो सबसे पहले आप लोगों के पास ही आए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।